आज तक किसी भी सरकार को Media की नैतिकता की उतनी फिक्र नहीं थी जितनी कि ये सरकार को है। आप यानी कि लोकशाही का चौथा खंभा ही नैतिक नहीं रहेगा तो बाकी के तीन तो आप जानते ही हैं। सरकार Media की नैतिकता से, यानी कि नैतिकता में फिसलन की जो संभावना है, इससे इतनी ऑब्सेस्ड रहती है कि खुद की नैतिकता की चिंता करना भूल जाती है। अब ये जो न्यूज़ लॉन्ड्री और न्यूज़ क्लिक पर जो इनकम टैक्स के रेड हुए, उसको survey कहा गया है। अब ये survey नुमा रेड या रेड नुमा survey पे ऐसा भी कहा जा सकता है कि हमने देखी है इन आँखों में धधकती ज्वाला, रेड को रेड ही रहने दो, survey का इसे नाम ना दो। भाई पहले Media survey किया करता था सरकार के बारे में, अब सरकार survey करने जाती है Media के बारे में। अब देखिए ये रेड survey वगैरह तो चलते रहेंगे क्योंकि सरकार की आलोचना चलती रहेगी। तो सरकार ये कर सकती है कि ऐसी कंपनियों को एक तरफ उसके ऊपर रेड किया जाए और दूसरी तरफ उसको नागरिक सम्मान भी दिया जाना चाहिए, ताकि लोकशाही की जो एक परंपरा है वो बनी रहे। अब देखिए किसी मीडिया कंपनी पर एक दो बार छापे पड़ गए किसी भी सरकारी एजेंसी के, तो उस कंपनी को सरकार रेड श्री का खिताब दे सकती है। अगर रेड से किसी को ऐतराज़ है तो सर्वेश्री भी कहा जा सकता है। किसी मीडिया कंपनी पर चार पांच छापे पड़ गए, भाई कुछ ज़्यादा ही वो लोग सक्रिय हो गए हैं, तो उसको जो है सरकार रेड भूषण से सम्मानित कर सकती है। और भाई कोई कंपनी हद से बाहर जा रही है, दो चार छापे से समझ नहीं रही है, तो भाई अकाउंट वगैरह शायद फ्रीज कर जाने पड़े, तो ऐसी कंपनी को रेड विभूषण घोषित कर सकती है। और आपको उन कंपनियों की भी परख हो जाएगी जो ये रेड श्री और रेड भूषण विभूषण वाले खिताबों की लालायित नहीं है और ऐसी कोई लालच के बिना निरंतर अपना काम किए जा रही है।